Hello friends, welcome back to my channel. ठंड के मौसम में सुबह सुबह नाश्ते में हरी मटर के पराठे और हरे धनिया की चटनी मिल जाए तो बात ही क्या है। तो आज मैं आप लोगों के लिए हरी मटर के पराठे की Recipe लेकर आई हूँ। इसको मैंने एक अलग तरीके से बनाया है जो कि बहुत ही यूनिक है। तो वीडियो को पूरा देखें, पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो पराठे बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने चार कप ले लिया है गेहूँ का आटा। अब इसमें मैं चार छोटे चम्मच डाल दूँगी तेल। तेल की जगह आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच नमक डाला है मैंने इसमें। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हैं। इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लेंगे। जब हम कोई भी स्टफिंग वाला paratha बनाते हैं तो उसके लिए हम सॉफ्ट डो ही बनाकर तैयार करते हैं, ताकि जो हम इसमें स्टफिंग भरें तो वो paratha हमारा फटे नहीं। मटर का paratha आपने शायद पहले भी बनाया हो, लेकिन इस Recipe के अंदर मैं आपको एक यूनिक ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे कि आपका paratha बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाएगा। सुबह मॉर्निंग में बहुत जल्दी रहती है खाना बनाने की, तो ये paratha बहुत ही जल्दी झटपट बनकर तैयार हो जाता है। पाँच से दस मिनट सिर्फ लगते हैं इस पराठे बनाने में। तो डो हमारा बनकर तैयार हो गया है, इसको दस मिनट के लिए अलग रख देते हैं हम। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है स्टफिंग बनाने के लिए हरी मटर। तो एक कप ये हरी मटर है। अब इसको क्या करेंगे कि हम एक मिक्सिंग जार में डालकर इसको पीस लेंगे। तो हमें बिल्कुल भी इसको बारीक नहीं पीसना है, इसको हमें थोड़ा सा दरदरा ही पीसना है। जब दरदरा पीसेंगे तो उसका मज़ा ही कुछ और होगा। जब छोटे-छोटे बाइट्स आते हैं मटर के पराठे के अंदर तो उसका अलग ही स्वाद लगता है। अब यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है। पैन में मैंने चार बड़े चम्मच डाला है तेल। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे, चौथाई छोटा चम्मच डाल देंगे हींग, और ये दो छोटे चम्मच मैंने यहाँ पर बेसन डाला है। तो बेसन डालने से क्या होता है कि हमारी जो स्टफिंग है वो गीली नहीं बनती है। तो मटर में थोड़ा सा मॉइस्चर होता है, हमने मटर को उबाल कर नहीं पीसा है, बिल्कुल ऐसे ही कच्चा पीसा है, तो उसमें थोड़ा सा मॉइस्चर होता है। ये बेसन जो है उस मॉइस्चर को सोख लेगा और स्टफिंग हमारी बिल्कुल गीली नहीं बनेगी। तो बेसन को हम थोड़ा सा भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। उसके बाद हम इसमें पिसी हुई मटर को ऐड करेंगे। तो मटर और बेसन को अच्छे से मिक्स कर देंगे एक में और इसको दो तीन मिनट तक हम भूनेंगे ताकि मटर भी जो हमारी कच्ची है वो थोड़ी सी पक जाए। अब हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक। नमक और मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे चाट मसाला। तो बस इतने ही मसाले हमें इसमें ऐड करने हैं। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर दें और फ्लेम को ऑफ़ ही थोड़ा सा स्लो ही रहने दें ताकि ये स्टफिंग जो है हमारे नीचे से जले नहीं। तो अच्छे से इन सब चीज़ों को मिक्स कर दिया है। स्टफिंग देखिए आप पैन छोड़ने लगी है। तो ये बनकर बिल्कुल रेडी है। इसको एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ये लीजिए हमारी बहुत बढ़िया सी मटर की स्टफिंग तैयार है। अब अपने डो में से हम थोड़ा सा डो निकाल लेंगे अलग। जितना बड़ा paratha आप बनाना चाहते हैं उतना डो निकाल लीजिए। थोड़ा सा इसको बेलन से बेल के इसके अंदर आप अपने हिसाब से जितने भी स्टफिंग आप पसंद करें, कम या ज़्यादा इसके अंदर रख लीजिए। और चारों तरफ़ से इसको इस तरीके से प्लेटें डाल डाल कर घुमाकर बंद कर दीजिए। तो ये लीजिए, हमारी एक लोई बनकर तैयार है। इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर हम इसको बेल लेंगे और paratha बना लेंगे इसका। दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल पाएँ। तो आप देख सकते हैं हमारी हरी मटर जो है पराठे के अंदर से थोड़ा थोड़ा दिख रही है। तो आप paratha अपना सेकेंगे। तो तवे पे थोड़ा सा मैंने घी लगा दिया है। अब इसको पराठे को हम डाल देते हैं इसके ऊपर। सुबह की भागम भाग में क्या होता है कि नाश्ता बनाने की बहुत ज़्यादा जल्दी होती है, बच्चे टिफ़िन मांग रहे होते हैं, ऑफिस के लिए टिफ़िन लगाना होता है, तो उसके लिए ये रेसिपी आपको बहुत काम आने वाली है। आप ये पराठे बनाकर झटपट टिफ़िन में लगा सकते हैं। दस मिनट के अंदर ये पराठे बनकर तैयार हो जाते हैं। अगर आप चाहें तो इसकी स्टफिंग पहले से ही बनाकर फ्रिज में रख लीजिए, एक दिन के लिए स्टोर कर लीजिए, तो ये ख़राब नहीं होती है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye.